ट्वेल्थ क्लास पास करने के बाद एक बच्चा कर क्या सकता है? कोई क्लर्क की जॉब कर सकता है, कोरियर बॉय की जॉब कर सकता है, कहीं किसी ऑफिस में छोटा मोटा काम कर सकता है। जहाँ जहाँ मैंने इंटरव्यू दिया लगभग सभी जगह से रिजेक्शन मिला। वहाँ मैंने देखा मेरा पूरा टाइम एंगेज हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी मेरे माइंड में हमेशा रहता था कि और नया क्या मैं कर सकता हूँ। तो मैं अपने फ्रेंड से बात कर रहा था कि भाई मैं कोई बिजनेस करना चाहता हूँ, क्योंकि करना फाइनली मुझे बिजनेस ही है। तब मुझे पता लगा इस काम की शुरुआत करने के लिए ढाई से तीन करोड़ रुपए चाहिए, जबकि मेरे पास तो पैसे भी नहीं थे। लेकिन एक चीज़ मुझे पता था कि अगर आप नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर Amit Maheshwari और मैं हूं CEO and founder director Metas Overseas Limited का, उस कंपनी का जिसकी वैल्यूएशन 200 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा है। और जिस समय ये कंपनी मैंने शुरू की थी मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं थे, और वहाँ से जब मैंने शुरुआत की तो मैं 200 करोड़ की वैल्यूएशन की कंपनी तक पहुँचा। अगर मैं अपनी कहानी की बात करूं तो हम रहा करते थे शकूरपुर जेजे कॉलोनी, जो स्लम एरिया है, उसके छोटे से घर में। वहीं हमारा पालन पोषण हुआ, मैं, मेरी दो बहनें और माता पिता, पांच लोगों का परिवार हम उस जेजे कॉलोनी में रहते थे। गवर्नमेंट स्कूल में मैं पढ़ा करता था, सरकारी नगर निगम के स्कूल में, जहां तीन रुपये साठ पैसे सालाना फीस हुआ करती थी। तो प्राइमरी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक सब कुछ बहुत अच्छा था, हमें लगता था कि हम सक्षम हैं। जब ट्वेल्थ क्लास मैंने पास किया और कॉलेज में एडमिशन के बारे में सोचा, तब पता चला कि कॉलेज की फ़ीस 18 से बीस हज़ार रुपये है। और मैं अपने फादर के पास गया, मैंने उनसे कहा पापा कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो उनके चेहरे को देखकर मैं समझ गया कि हम शायद इतने सक्षम नहीं हैं कि 18 से बीस हज़ार कॉलेज की फ़ीस भर सकें। उन्होंने मुझसे कहा चलो ठीक है, प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं, देखते हैं क्या होगा, और तुम भी थोड़ा कोशिश करो कि किस तरह से आप कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। मैं बहुत परेशान था और सोच रहा था कि ट्वेल्थ क्लास पास करने के बाद एक बच्चा कर क्या सकता है? कोई क्लर्क की जॉब कर सकता है, कोरियर बॉय की जॉब कर सकता है, कहीं किसी ऑफिस में छोटा मोटा काम कर सकता है। तो वहाँ सोचते सोचते मेरे मन में एक ख्याल आया कि अगर मैं जिस सब्जेक्ट में सबसे बेस्ट हूँ, अगर उसी सब्जेक्ट की मैं ट्यूशन पढ़ाता हूँ तो शायद मैं कम समय में उतना पैसा इकट्ठा कर सकता हूँ कि मैं आराम से कॉलेज में एडमिशन ले सकूँ। और बैठे-बैठे मैं सोच रहा था, तो मैंने सबसे पहले कांटेक्ट किया अपने उन ट्यूशन टीचर से जिनके यहाँ मैं खुद अकाउंट्स की ट्यूशन पढ़ता था। मैं उनके पास गया कि सर मैं अकाउंट का सब्जेक्ट पढ़ाना चाहता हूँ। तो उन्होंने मेरे को एक इस तरह की नज़रों से देखा कि भाई अभी तो तूने खुद ही ट्वेल्थ क्लास पास किया है, और अगर अपने इंस्टीट्यूट में मैं तुझे अकाउंट्स का टीचर रख लूँगा तो मैं कहाँ जाऊँगा। अब यहाँ प्रॉब्लम थी कि चलो कोई बात नहीं, यहाँ तो मैं पढ़ता था, इन्होंने मुझे reject कर दिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे अपॉर्चुनिटी चाहिए थी बाकी इंस्टीट्यूट्स में। तो एक एक करके मेरे जोन के जितने इंस्टीट्यूट्स थे मैंने सब जगह जाके इंटरव्यू दिया। किसी ने तो मुझे साफ बोल दिया कि भाई आ, अभी तो आप ही कम एज के लग रहे हैं, छोटे लग रहे हैं, तो आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। किसी ने कहा चलो ठीक है, देखते हैं, बताएंगे। तो कहने का मतलब ये था कि मुझे जहाँ जहाँ मैंने इंटरव्यू दिया लगभग सभी जगह से रिजेक्शन मिला और उस रिजेक्शन को अपने मन में लेकर मैं बैठा हुआ था, अपने घर के बाहर सीढ़ियों पर बैठा हुआ था और सोच रहा था कि अब लाइफ में करूँ क्या, किस तरह से तीन से चार महीने में मैं इतने पैसे कमा लूँ कि अपने कॉलेज की फ़ीस भर पाऊँ, कॉलेज में एडमिशन ले लूँ और अपनी एजुकेशन को आगे लेकर जाऊँ। बैठा बैठा मैं सोच रहा था तो मैंने देखा कि मेरा पड़ोसी घर का दरवाज़ा पेंट कर रहा है और वो जो पेंट कर रहा है देखते देखते पूरा पेंट उसने कर दिया। मैंने देखा वहाँ पर एक पेंट के डब्बे में थोड़ा सा पेंट पड़ा हुआ था, तो मेरे मन में एक आइडिया क्लिक हुआ, क्योंकि जब हम ट्यूशन पढ़ने जाते थे या स्कूल जाते थे तो बहुत सारी दीवारों पर एडवर्टीजमेंट देखते थे। तो मुझे लगा अगर मैं किसी भी तरीके से छोटा सा एडवर्टीजमेंट कर दूं कि मैं अकाउंट्स का ट्यूशन पढ़ा सकता हूं तो शायद मुझे कोई ना कोई ट्यूशन मिल जाए और मैं आसानी से इतना पैसा इकट्ठा कर लूं कि अपने कॉलेज में एडमिशन ले सकूं। वो डब्बा मैंने लिया, पेड़ की एक डंडी तोड़ी और उस पर एक कपड़ा लपेट कर जाकर दीवारों पर लिखना शुरू कर दिया कि ट्यूटर अवेलेबल फॉर अकाउंट। और उस समय हमारे घर में फ़ोन नहीं होता था, तो लैंडलाइन फ़ोन नहीं था, तो मैंने पड़ोसी का नंबर वहाँ पर लिख दिया। अब जब पड़ोसी, जब आप कोई एडवर्टीजमेंट करते हैं तो आपके मन में एक सपना जाग जाता है कि मुझे उसका रिजल्ट मिलेगा, मुझे रिवर्ट मिलेगा। अब मैं बैठा बैठा सोच रहा था कि भाई ट्यूशन टीचर की कॉल आएगी, ट्यूशन टीचर की कॉल आई। जैसे मेरे पड़ोसी के घर में फ़ोन बजता था तो मुझे लगता था शायद मेरे लिए कोई कॉल आया होगा। लेकिन एक दिन बीत गया, दो दिन बीत गए, कई दिन निकल गए। एक दिन वो पड़ोस का लड़का मेरे पास आया कि भैया आपके लिए एक कॉल आया है, आप आओ और आप सुन लो फ़ोन। तो मैं जैसे ही मैंने जाकर फ़ोन सुना, मुझे तो पता था कि वो कॉल आई होगी किसी ट्यूशन के लिए, तो मैंने फ़ोन रिसीव किया। तो एक लेडी ने मुझसे कहा कि मैं अपनी बेटी को ट्यूशन पढ़ाना चाहती हूँ, होम ट्यूशन के लिए हमें टीचर चाहिए। तो जब मैं वहाँ, देखिए जब आपको पहली बार कोई चांस मिलता है ना, तो आप अपनी एबिलिटी का हंड्रेड परसेंट देने का प्रयास करते हैं, और मैंने भी ऐसे ही प्रयास किया। तो यहाँ मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर लाइफ में कभी भी अपॉर्चुनिटी मिले तो उसमें अपना हंड्रेड परसेंट देने का प्रयास करें। जब आप अपना हंड्रेड परसेंट देंगे तो आपकी सफलता के चांसेस निश्चित हैं। वो मुझे होम ट्यूशन मिली, वो फीस मुझे मिली, और उसके बाद उस लड़की ने कई अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड किया, जिसकी वजह से मुझे कई सारी कोचिंग्स मिल गई और मैंने फाइनली अपने कॉलेज की फ़ीस भरी और आगे पढ़ाई शुरू कर दी। अब मैंने डिसाइड कर लिया कि मुझे होम ट्यूशन्स नहीं, अपने कोचिंग में स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, और ख़ुद एक छोटा सा बोर्ड बनाया, लिख दिया उस पर अपने इंस्टीट्यूट का नाम ज्ञान इंस्टीट्यूट, और अपने घर के बाहर टांग दिया। धीरे धीरे हम छोटी छोटी एडवर्टीजमेंट करते रहे, बहुत सारे स्टूडेंट्स आने लगे। जब बहुत सारे स्टूडेंट्स अकाउंट्स पढ़ने मेरे पास आने लगे तो मैंने देखा कि वो बाकी सब्जेक्ट पढ़ने कहीं ना कहीं और जाते हैं, कोई physics, chemistry, mathematics, English, science कहीं और पढ़ने जा रहे हैं। तो मेरे मन में एक आइडिया आया, अगर मैं अपने सभी फ्रेंड्स से बात कर लूं जो अपने अपने सब्जेक्ट के टॉपर्स हैं और उनको अपॉर्चुनिटी दूं मेरे यहाँ पढ़ाने की, तो शायद हम बाकी सब्जेक्ट्स के स्टूडेंट्स को भी अपने इंस्टीट्यूट में ला सकते हैं। और ऐसे ही बहुत सारे दोस्तों ने मेरा प्रपोजल reject किया, किसी को पसंद आया, वो मेरे साथ आने लगे और मेरे ही उस छोटे से रूम में वो डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स की क्लासेस चलने लगी। धीरे धीरे वो कोचिंग सेंटर की स्थापना होती चली गई। वो एक रूम से दो रूम, दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच, अपनी ही गली में मैंने अपने पड़ोसियों के चार पांच कमरे ले लिए और वो छोटा सा कोचिंग इंस्टीट्यूट जो आइडिया के रूप में होम ट्यूशन से शुरू हुआ था, फिर एक रूम का इंस्टीट्यूट बना, आज वो पाँच छः कमरों का अच्छा कोचिंग सेंटर बन गया। वहाँ मैंने देखा मेरा पूरा टाइम एंगेज हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी मेरे माइंड में हमेशा रहता था कि और नया क्या मैं कर सकता हूँ। तो जो टीचर्स मेरे साथ पढ़ाते थे उनकी इंसेंटिव इनकम मुझे आती थी। टीचर जो टीचर्स होते हैं उनकी सेवेंटी थर्टी का रेशो होता है, तो थर्टी परसेंट का जो इंसेंटिव आता था वो मुझे बड़ा लगने लगा और मुझे लगा कि क्यों ना अब अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट की स्थापना पूरे दिल्ली के अलग अलग क्षेत्र में की जाए। और मैंने अपने उस छोटे से ज्ञान इंस्टीट्यूट की ब्रांचेस बनाना शुरू कर दिया और धीरे धीरे करके वो ज्ञान इंस्टीट्यूट पाँच छः इंस्टीट्यूट के सेटअप के रूप में बन के तैयार हो गया। एक बहुत परेशानी होती है कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाने में, और ये वो लोग जानते हैं जो कोचिंग चलाते हैं कि कोचिंग सेंटर में ना चार से पाँच महीने का समय ऐसा होता है जब आपके पास Students नहीं होते, और जब Students नहीं होते आपके ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस सेम होते हैं, तो आप हमेशा मतलब उनको सर्वाइव नहीं कर पाते, उनके खर्चे पूरे नहीं कर पाते। तो मेरे मन में हमेशा सवाल रहता था कि मैं ऐसा क्या करूं कि जो चार से पाँच महीने का समय है इसमें भी हम कुछ ना कुछ अर्निंग कर पाएँ, कुछ ना कुछ Business जनरेट कर पाएँ। और उस समय इंडिया में ना एक अपॉर्चुनिटी मुझे दिखाई दी, मोबाइल फ़ोन का चलन बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा था, मोबाइल फ़ोन के यूज़र बहुत तेज़ी से बढ़ रहे थे। तो सन 2001 में मैंने मोबाइल रिपेयरिंग को समझा, उसके टेक्निक को समझा और समझने के बाद एक सिलेबस डिज़ाइन किया और अपने उन सभी टीचर्स के साथ मिलकर एक मीटिंग की कि मैं ये चाहता हूँ कि हमारे सेंटर्स पर मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स पढ़ाया जाए। और वहाँ से शुरुआत हुई एक कोचिंग इंस्टीट्यूट जो ऑफ सीजन में काम नहीं करता, ऑफ सीजन में हमने कोर्स शुरू किया मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स। वहाँ से हमें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली और हम तेज़ी से अपने Business को डेवलप करने लगे, क्योंकि हर Business में ना कहीं ना कहीं स्लोप डाउन आता है। तो कोचिंग इंस्टीट्यूट में स्लो डाउन क्या था कि जब आप कोचिंग क्लासेस लेते हैं तो चार से पाँच महीने का समय आपके पास खाली होता है। तो टेक्निकल एजुकेशन जब हमने किया तो वो फिलर हमारा एक तरह से काम करने लगा और तेज़ी से हम लोग आगे बढ़ते चले गए। धीरे धीरे करके ज्ञान इंस्टीट्यूट की ब्रांचेज लगातार बढ़ती चली गई। और जब ज्ञान इंस्टीट्यूट ने पूरे इंडिया में लगभग 60 के आसपास इंस्टीट्यूट बना लिए, तब हमने देखा कि हर इंडस्ट्री में ना एक ऐसा टाइम आता है जब वो इंडस्ट्री तेज़ी से डाउन जाती है। तो चाइनीज़ फ़ोन के आने से क्या हुआ था कि जो मोबाइल रिपेयरिंग का सेगमेंट था वो धीरे धीरे डाउन जा रहा था और मुझे पता चल रहा था कि भाई ये सेगमेंट डाउन जा रहा है और एक समय पर आके ये कोर्सेज की डिमांड मार्केट में लगभग खत्म हो जाएगी। कहाँ तो हम चार पाँच लाख रुपए कमाते थे, फिर उसके बाद हम घटते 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 ढाई तीन लाख रुपए ब्रेक इवन पर आ गए, फिर वो ब्रेक इवन से घटते घटते ग्राफ और नीचे आ गया, जिसकी वजह से हमें लॉस होने लगा। और जब लॉस होने लगा तो मुझे लगा कि कोई ना कोई ऐसी इंडस्ट्री मुझे चाहिए जिसमें मैं आगे बढ़ सकता हूँ। तो मैं अपने फ्रेंड से बात कर रहा था कि भाई मैं कोई Business करना चाहता हूँ, क्योंकि करना फाइनली मुझे Business ही है। तो उसने मुझसे कहा कि भाई मेरे फादर जो हैं वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मेंबर हैं, तू चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जा, उनकी मेंबरशिप ले, वहाँ के लोगों से मिल, बातचीत कर, तो तुझे Business की समझ आएगी। वहीं पर मुझे एक इंडस्ट्री दिखाई दी, स्टील इंडस्ट्री। मैंने देखा कि पिछले कुछ वर्षों में बहुत सारी चीज़ें, जैसे हमारे गेट हैं, ग्रिल हैं, रेलिंग्स हैं, ये पहले वुड की हुआ करती थी, फिर ये लोहे में आई, लोहे के बाद ये स्टील में कन्वर्ट होने लगी। तो मुझे लगा कि ये राइट इंडस्ट्री है जो इंडिया में अभी तेज़ी से ग्रो करेगी। तो मुझे वही काम इंडिया में करना था और इसी दृढ़ निश्चय के साथ जब मैं इंडिया में आया तब मुझे पता लगा इस काम की शुरुआत करने के लिए ढाई से तीन करोड़ रुपए चाहिए, जबकि मेरे पास तो पैसे भी नहीं थे। इवन मैं तो अपने मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स के Business में लॉसेज में था, लॉस बियर कर रहा था। तो लेकिन एक चीज़ मुझे पता था कि अगर आपको Business को मल्टीप्लाई करना है, Business को ग्रो करना है, तो अगर आप अपने Business को लोगों को बताएँ, समझाएँ, उनको अपना प्रपोजल दिखाएँ, तो बहुत सारे ऐसे लोग आपको मिल सकते हैं जो आपके Business में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपके साथ एज ए पार्टनर आ सकते हैं। तो मैंने वो स्टील इंडस्ट्री का पूरा एक Business प्रपोजल बनाया, क्योंकि उस टाइम इंडिया में स्टील का Business शुरू करने के लिए ढाई से तीन करोड़ की इन्वेस्टमेंट थी और कहाँ मैं ज़ीरो ही नहीं, मैं तो माइनस में चल रहा था, मेरे ऊपर तो लॉसेस थे इंस्टीट्यूट के। तो मैंने एक Business का प्रपोजल डिज़ाइन किया, डिफरेंट डिफरेंट लोगों को प्रपोजल देना शुरू किया कि भाई ऐसे ऐसे हम स्टील इंडस्ट्री लगाना चाहते हैं, स्टील की फैक्ट्री खोलना चाहते हैं। तो धीरे धीरे क्या है कि जब आप कोई काम प्रपोज्ड किसी को बताते हैं ना, तो बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो उस पर विश्वास करते हैं। लोगों ने मेरा प्रपोजल reject किया, लेकिन वहाँ ना मैंने हार नहीं मानी कि प्रपोजल reject हुआ है ना, तो मुझे रिजेक्शन से उसकी कमियों को समझना है कि क्या ऐसी कमी है जिसकी वजह से आपका प्रपोजल reject हो गया है। और हर बार मैं अपने प्रपोजल को अपग्रेड करता गया। फ्रेंड्स, आपको जान के आश्चर्य होगा, 65 टाइम, पैंसठ बार मेरा प्रपोजल reject हुआ, लेकिन हर बार मेरा प्रपोजल reject नहीं, अपग्रेड होने का मौका मुझे मिला। मैं अपने प्रपोजल को अपग्रेड करता गया और फाइनली मुझे एक इन्वेस्टर मिला जिसने कहा कि ठीक है, मैं आपके इस प्लान पर इन्वेस्ट करता हूँ। उसने कुछ पैसा इन्वेस्ट किया और मैंने भी जो चीज़ें मेरे पास थी, दुकान थी, एक छोटा सा और प्लेस था मेरे पास, एक गाड़ी थी मेरे पास, वो मैंने सब कुछ बेच कर 25 लाख रुपए अपने इकट्ठे किए, कुछ पैसा इन्वेस्टर से लिया और पहला प्रोजेक्ट लगाने का प्रयास किया। लेकिन कई बार क्या होता है, जब आप बड़े-बड़े रिस्क लेते हैं तो कई बार आपके रिस्क हिट हो जाते हैं और कई बार आपके रिस्क फेल भी हो जाते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ कि पहला जो मैंने मटेरियल बनाया उसमें से 90% मटेरियल reject हो गया, क्योंकि स्टील इंडस्ट्री के बारे में मेरे पास कोई खास नॉलेज नहीं थी, सिर्फ थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन के माध्यम से मैंने काम शुरू किया था। लेकिन मैंने ना हार नहीं मानी, क्योंकि मुझे ये पता था कि अगर आप अपने Business के प्रपोजल के लिए इन्वेस्टर के पास जाते हैं तो कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो आपके business plan पर पैसा इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं। मैं और इन्वेस्टर्स के पास गया, वहाँ से कुछ मैंने कैपिटल रेज की, धीरे धीरे करके जब मैंने नेक्स्ट अपना मटेरियल बनाया तो मेरा फाइनल प्रोडक्ट बन के तैयार हुआ, जिसके बिहाफ पर मैंने एडवर्टीजमेंट करना शुरू किया और हर उस बंदे को बुलाया जो पहले टाइम पर मेरे प्रपोजल को reject कर चुका था। वो लोग आए, उन्होंने देखा, समझा, मेरे साथ Business एसोसिएशन की और फाइनली हमने 27 सितंबर 2012 को जो स्टील इंडस्ट्री का काम शुरू किया था, 14 अगस्त 2014 को हमने अपनी पब्लिक लिमिटेड कंपनी फॉर्म की और पूरे हिंदुस्तान में बहुत सारे एक्सक्लूसिव शोरूम बनाकर बहुत सारे नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स के साथ एक कंपनी की स्थापना की। तो अपने लाइफ के इस सफ़र से मैं कुछ ऐसी बात आपको बताना चाहता हूँ अपने जीवन के अनुभव से, जिसको अगर आप अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करते हैं तो आपको हर वो सफलता हासिल होगी जिसे आप प्राप्त करना चाहते हैं। Number one, risk bearing capacity. आपके अंदर रिस्क लेने की क्षमता होनी चाहिए। जितना ज़्यादा रिस्क लेने के लिए आप तैयार होंगे, सफलता के चांसेस भी उतने ज़्यादा होंगे। आपको ये देखना होगा कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिस पर मैं इंप्लीमेंटेशन करके अपनी लाइफ को और अधिक सफल बना सकता हूँ। दूसरी महत्वपूर्ण बात, हमेशा अपने सपने बड़े देखें। आप ये देखें कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो लाइफ में आप अचीव करना चाहते हैं। बड़े सपनों के साथ जब आप काम करते हैं तो आपके काम करने के तरीके भी डिफरेंट होते हैं। तीसरी बात, मेहनत करने से कभी पीछे ना हटें, क्योंकि जो व्यक्ति राइट डायरेक्शन में मेहनत करता है उसकी कामयाबी के चांसेस उतने ही गुना ज़्यादा होते हैं। और चौथी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, परिवेश बदलो तो ज़िंदगी बदल जाएगी। आपको ये देखना है कि आप लाइफ में कहाँ पहुँचना चाहते हैं, कैसा बनना चाहते हैं, तो उस तरह के परिवेश को ढूंढो, उस तरह के परिवेश में शामिल होने के प्रयास करो। किस तरह से मैं उस परिवेश में जा सकता हूँ, उन लोगों का समूह कर सकता हूँ, उन लोगों के साथ मिलकर बातचीत कर सकता हूँ और उन लोगों के अनुभव को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करके अपने आप को कई गुना आगे ले जा सकता हूँ। तो यही वो चार चीज़ें थी जो मैंने अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट की, जिसकी वजह से एक शकूरपुर जेजे कॉलोनी में रहने वाला लड़का आज इस मंच पर आकर आपके सामने खड़ा है और एक Metas overseas public limited company का सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर बन। तो एक बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ठान कर देखो हृदय में, काम कोई मुश्किल नहीं, और तुम कभी भी ये ना सोचो नहीं ये मुमकिन नहीं। याद रखो जो कर्म करेगा, याद रखो जो कर्म करेगा, भाग्य उसका दास है। मांग मत ईश्वर से, तेरा भाग्य तेरे पास। Thank you.
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएँ और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।